जय जोहार छत्तीसगढ़, आप मन देखा था news72 और मैं हूं सौरभ नायक। जैसे कि आप लोग जानते हैं, आज वीरांगना रानी दुर्गावती की आज पुण्यतिथि है, जिसे बलिदान दिवस के रूप में मनाया जाता है। उनकी शौर्य की गाथा को हम news72 से साझा रहा है। तो आइए हम जानते हैं उनकी शौर्य की गाथा, किस तरह से उन्होंने मुगलों से लोहा लिया था और किस तरह से गोंडवाना साम्राज्य उस समय चरम सीमा पर था और बहुत ही अच्छा उनका शासनकाल था। आज भी मिसाल दी जाती है इस वीरांगना देवी की और लोग उन्हें देवी की तरह आज भी पूजते हैं। तो आइए जानते हैं उनकी शौर्य की गाथा। वीरांगना दुर्गावती का आज बलिदान दिवस है। रानी दुर्गावती एक राजकुमारी से वीरांगना बन जाने का सफर संघर्ष की गाथाओं से भरा हुआ है। 5 अक्टूबर सन 1524 को दुर्गा अष्टमी के दिन चंदेल वंश में कालीचर यानी मौजूदा उत्तर प्रदेश में बांदा के राजा कीर्ति सिंह चंदेल के घर इस कन्या का जन्म हुआ था। दुर्गाष्टमी के दिन पैदा हुई बेटी का नाम दुर्गावती ही रखा गया। दुर्गावती घुड़सवारी, तीरंदाजी, दोनों हाथों से तलवारबाजी करने और युद्ध भूमि की रणनीति को समझने में निपुण थी। 20 वर्ष की उम्र में दुर्गावती का विवाह राजा संग्राम शाह के बेटे तलपत शाह से हो गया। इतिहासकार बताते हैं कि दुर्गावती के शासनकाल में 52 तालाब निर्माण के साथ-साथ आबादी वाले इलाकों में पक्की नालियों के जरिए जल निकासी की बेहतरीन व्यवस्था की गई थी। दुर्गावती शासनकाल में गोंडवाना साम्राज्य अपनी समृद्धियों के आयाम पर पहुंच गया था, जिसे देखकर मालवा के शासक बाज बहादुर ने गोंडवाना पे कई बार हमला किया, लेकिन रानी के युद्ध रणनीति एवं वीरता के आगे हर बार उन्हें मुंह की खानी पड़ी थी। गोंडवाना के समृद्धि विजय के किस्से जल्द ही मुगल बादशाह शहंशाह अकबर तक पहुंची। अकबर ने रानी दुर्गावती को युद्ध की धमकी देते हुए समर्पण का प्रस्ताव भेजा, जिसे रानी दुर्गावती ने ठुकरा दिया। एक स्त्री के इतने साहस से बौखलाए शहंशाह अकबर ने अपनी सेनापति आसिफ खान को गोंडवाना में हमला का फरमान सुना दिया। सन 1564 में आसिफ खान ने हजारों मुगल सेना की फौज लेकर गोंडवाना पर हमला बोल दिया। रानी दुर्गावती इस युद्ध में गोंडवाना की छोटी सी सेना लेकर 3000 से ज़्यादा मुगल की सेना को मार गिराकर आसिफ खान को उन्होंने इस युद्ध में हरा दिया था। इसके बाद 24 जून 1564 को पुनः मुगल सेना ने गोंडवाना पर पूरी ताकत के साथ आक्रमण किया। मुट्ठी भर बचे सैनिकों के साथ रानी दुर्गावती ने इस युद्ध में भी काफ़ी शौर्य का परिचय दिया। एक दैवी शक्ति की तरह उस पर टूट पड़ी और मुगल सैनिकों को इसमें आधे से ज़्यादा मुगल सैनिकों को इसमें भी मार गिराया। इस युद्ध में रानी के साथ साथ कोई नहीं बचा, लेकिन उन्होंने आत्मसमर्पण ना करते हुए अपने ही कटार से अपने ही कटार को सीने पे उतार दिया। आज भी 500 वर्ष पूर्ण हो चुके हैं उनके मृत्यु को। पर अगर हम इतिहास में बात करते हैं तो रानी दुर्गावती के जो शौर्य के किस्से थे, साहस था, आज भी उन्हें उतनी जगह नहीं मिलती है। तो हम news72 के माध्यम से आज रानी दुर्गावती वीरांगना, जिन्हें आज भी देवी की तरह पूजा जाता है, उन्हें हम शत शत नमन करते हैं।